गुड मॉर्निंग। कल हमने छोड़ा था आप लोगों को सेंट्रल आइडिया वाला जो क्वेश्चन था, जिसमें क्या था ना, पैसेज का सेंट्रल आइडिया आपको आइडेंटिफाई करना था। तो यहाँ से देखते हैं, यहाँ से इस क्वेश्चन को क्या करते हैं, शुरू करते हैं। सेंट्रल आइडिया का मतलब तो आप लोग समझ चुके थे कि something that should be mentioned in the passage and we can't infer it. हम लोग इसको क्या इन्फर नहीं कर सकते, मतलब खुद से हम लोग कंक्लूड नहीं कर सकते, वो वहाँ पे लिखा हुआ होना चाहिए पैसेज में, कहीं ना कहीं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली उसका मेंशन होना चाहिए, तभी हम उसको क्या कहेंगे कि यह एक सेंट्रल आइडिया था। तो यहाँ पे देखेंगे इस क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर जो थर्टीन था कि इसका सेंट्रल आइडिया कौन सा है। तो इसमें कह रहा है, पहला है कॉलेज प्रोवाइड, पहले ऊपर पढ़ लीजिएगा तो अपने आप नीचे आपको बन जाएगा। सबसे पहले आपको क्या करना, ऊपर में पढ़ लेना और मीनिंग कोशिश करनी कि याद रहे। The meaning should stick with you. आपको क्या है ना, ये मीनिंग याद रहेगी तभी आपसे बनेगा, अदरवाइज आपको क्या है बार बार पढ़ना पड़ेगा तो ज़्यादा टाइम टेकिंग होगा। ठीक है, कह रहा है Harvard Business School estimates that 65 to 85% of jobs are acquired through networking. Harvard Business School का अनुमान है कि पैंसठ से पचासी प्रतिशत जो नौकरियां होती हैं नेटवर्किंग से मिलती हैं। नेटवर्किंग का मतलब होता है आप किसी को जानते हैं, वो किसी को जानता है, इस तरह से। College students can join fraternities and sororities, clubs and teams as well as participate in a variety of social functions to meet new people and network with possible business connections. तो वहाँ पे क्या होता है, फ्रेटर्निटीज़ और सोरोरिटीज़ करके होती हैं, लड़कियों और लड़कियों के रहने के लिए, या फिर वो छोटे छोटे ग्रुप्स अपने बनाते हैं अपने पसंद नापसंद के आधार पर, उनको फ्रेटर्निटीज़ कहते हैं लड़कों के लिए और सोरोरिटीज़ कहते हैं लड़कियों के लिए। इसके अलावा क्लब्स होते हैं, बुक्स क्लब्स होते हैं, या फिर अपने इंटरेस्ट के आधार पे लोग क्या करते हैं, हॉबी के आधार पे क्लब बनाते हैं। इसके अलावा टीम्स भी बनाते हैं, अलग अलग सोशल फंक्शंस में भाग लेते हैं और वहाँ से क्या है नए कनेक्शंस क्रिएट करते हैं जिनका प्रयोग वो भविष्य में कर सकें। Internships offered through colleges often lead to mentors और यूजफुल कॉन्टैक्ट्स। और इंटर्नशिप जो हम लोग करते हैं, इंटर्नशिप दो तरह की होती है, एक पेड और एक होती है अनपेड। इंटर्नशिप में हम लोग क्या करते हैं, जिस चीज़ की हम लोग पढ़ाई कर रहे होते हैं, हम लोग उसी से रिलेटेड किसी उस फील्ड में, उसी फील्ड में अगर कोई कंपनी होती है तो वहाँ कुछ दिन करके काम करके हम क्या है एक प्रैक्टिकल अनुभव लेते हैं, उसको कहते हैं इंटर्नशिप। तो इंटर्नशिप में भी आपको क्या है मेंटोर्स मिलते हैं, इंपॉर्टेंट कॉन्टैक्ट्स बनते हैं within a student's preferred field. और ये सारे जो कॉन्टैक्ट होते हैं वो आप ही के फील्ड के होते हैं। ये नहीं कि मान लीजिए आप क्रिकेटर हैं और एक फिल्म स्टार से आपकी पहचान है तो उसका ज़्यादा आपको लाभ नहीं मिलेगा।
Many colleges offer social media workshop. इसके अलावा सोशल मीडिया वर्कशॉप्स भी होती हैं जहाँ पे आपको सोशल मीडिया पे कैसे अपने काम को पहचान दिलानी है, अपने काम को बढ़ाना है, वो सिखाया जाता है। नेटवर्किंग टिप्स दी जाती है, करियर रिलेटेड कंसल्टेशन दी जाती है और एल्यूमनाई नेटवर्क्स क्रिएट की जाता है। एल्यूमनाई नेटवर्क का मतलब जो लोग वहाँ से पास आउट होकर पहले जा चुके हैं उनके साथ आपको मिलाया जाता है, उनसे बात करने को आपको दिया जाता है ताकि आप उनके अनुभव से क्या है सीख सकें। ठीक है, तो ये सारे क्या है, ये, ये सारे तरीके हैं, इन सभी का क्या है लोग प्रयोग करते हैं, ये सारे मेथड्स हैं, इनका लोग क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो ये सारे मेथड्स क्या है यूज़ होते हैं। तो हमें देखना था कि इनमें से कौन सा यहाँ पे क्या है यूज़ हो रहा है, मतलब इनमें से कौन सा पैसेज का जो थीम है वो नीचे में क्या है मेंशन्ड है। तो पहला है college provide networking value which in turn increases employment opportunities. तो आपको क्या है नेटवर्किंग मिलती है, आप नेटवर्किंग सीखते हैं। नेटवर्किंग का मतलब होता है आप अन्य लोगों से मिलते हैं, मुलाकात करते हैं, भेंट करते हैं और आप अपना सर्कल क्या करते हैं बड़ा करते हैं, जिससे आपके नौकरी पाने की संभावना भी क्या होती है बढ़ती है। ये तो सही है, ये तो मेंशन्ड है आपका ऊपर में कि नेटवर्किंग अपॉर्चुनिटी से हमारी क्या होती है एम्प्लॉयबिलिटी बढ़ती है, हमें नौकरी पाने के ज़्यादा अवसर मिलते हैं। तो एक नंबर तो मेंशन्ड है, तो एक नंबर चला जाएगा। Only colleges provide networking value and employment opportunities, तो ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ कि सिर्फ कॉलेज में ही ये सारी चीज़ें मिलती हैं। Those who go to colleges have more employment opportunities than those who don't. देखो सुनकर कि ये भी सही लगेगा आपको, लेकिन ये मेंशन नहीं है, क्योंकि सोच करके देखोगे कह रहा है कि जो कॉलेज जाते हैं उनको एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटी ज़्यादा मिलती है, तो तुमको लगेगा हाँ बिल्कुल पढ़ा लिखा है तो उसको ज़्यादा नौकरी मिलेगी, बट ये मेंशन नहीं ना था पैसेज में, तो आंसर क्या होगा ओनली वन। ठीक है, अगले सवाल की तरफ बढ़िए। चलिए, तो आपको क्या करना है, दो टुकड़ों को जोड़ना है, दो टुकड़ों को जोड़ना है, एक तो ऊपर में है, दूसरा है कि वन टू थ्री, इनमें से कौन उसके साथ जोड़ सकता है। आंसर एक से अधिक भी हो सकता है, आंसर क्या है वो एक से अधिक भी हो सकता है। तो चलिए देखा जाए, बट है तो कंट्राडिक्टरी स्टेटमेंट होना चाहिए, यानी इस सेंटेंस में जो भी कहा जा रहा है उसका उलट होना चाहिए, उससे अलग बात कही जानी चाहिए।
तो देखते हैं कहा कहा, कहा क्या जा रहा है यहाँ पे। Encouraging farmers to supplement their income through animal husbandry is a sensible decision. अगर आप फार्मर्स को एनकरेज करते हैं कि आप अपनी फार्म इनकम को बढ़ाने के लिए पशुपालन भी कर सकते हैं तो ये एक सेंसिबल डिसीजन है। बट लेकिन तो एक कंट्राडिक्टरी कोई बात होनी चाहिए जो मतलब फ़ायदे की जगह क्या है, नुकसान की बात करें। लेकिन placing too many restriction on trade in animals is counter productive. अगर आप एनिमल ट्रेड यानी जानवरों की खरीद बिक्री पे बहुत ज़्यादा प्रतिबंध लगाते हैं तो काउंटर प्रोडक्टिव साबित होगा, तो बिल्कुल सही। आगे है, it is critical that the government weigh the impact of every decision it takes on farmers. ये भी चलेगा, ये भी उल्टा है कि भाई लेकिन सरकार को क्या है, हर निर्णय जो वो लेती है किसानों के हित में उसको वे करना चाहिए। आगे है तीन number, curbing animal trade hurts the poorest farm household particularly those with less than a hectare of land. तो इसका कोई लॉजिक नहीं बनता, कहीं पे लैंड का जिक्र नहीं है कि भाई एक हेक्टेयर से कम लैंड है तो आपको ज़्यादा नुकसान होगा, ठीक है। तो वन एंड टू ओनली जाएगा, सिर्फ वन और टू क्या कर रहा है यहाँ पे सूट कर रहा है। अगला भी बनाइएगा, ये भी वैसा ही है। विच है तो रिलेटिव प्रोनाउन है, तो इसमें देखोगे रिलेटिव प्रोनाउन है तो रिलेटिव प्रोनाउन का कुछ रूल होता है एंटीसीडेंट्स वाला, उसको फोकस करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। चलिए यहाँ पे तो दो नंबर ग्रामेटिकली गलत है, ये दो नंबर लॉजिकली सही है बट ग्रामेटिकली गलत है। इसकी जगह यहाँ आर होना चाहिए था बच्चा, क्योंकि सिस्टम्स है ना। या फिर ये हो सकता है कॉमा दे दिया है ना तो इसको कंपाउंड नाउन की तरह लेके चल रहा होगा। इसको पोस्ट एंड टेलीग्राफ्स एक ही डिपार्टमेंट है ना, तो इसको लेके चल रहा हो कंपाउंड नाउन की तरह, तभी इस जाएगा, अदरवाइज नहीं जाएगा। तो कॉमा से सेपरेट कर रहा है तो हम मान के चलते इसी को लेके चल रहा है, तो ये तो जा सकता है। एक नंबर विच कनेक्टेड, ठीक है, भी टू है तो, तो यहाँ पे कोई ग्रामेटिकल दिक्कत ही नहीं है, वन एंड टू जाएगा। तीन number which had one of the most extensive railway networks, तो पोस्ट और टेलीग्राफ और रेलवे का कोई संबंध ही नहीं है, तो वन एंड टू जाएगा सिर्फ। चलो इसको भी देखोगे सब कोई।
चलो देखते हैं, इसमें कह रहा है Australia has reached a welcome tipping point. Tipping point का मतलब था वो मोमेंट जहाँ पे क्या होता है, बदलाव होने वाला होता है। तो चाइना और इंडिया सबसे अधिक अराइवल नंबर यहीं से है, कोई रिलेशन नहीं है इस वाक्य का पहले वाक्य से। With their education system investing seriously in language teaching to correct this, this pronoun है तो किस चीज़ को सुधारने की बात हो रही है, इसका कहीं जिक्र नहीं है। For the first time they are receiving more migrants from Asia than Europe, ये चल जाएगा। एक टिपिंग पॉइंट पे वो पहुँच चुके जब पहली बार एशिया से ज़्यादा माइग्रेंट आ रहा है, यूरोप से माइग्रेंट की संख्या क्या है, कम गई है, तो ये जा सकता है, तो ओनली थ्री होगा। चलिए अगला देखिए, तो कह रहा है इट इज़ अनडिनाइबल, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता, that people of a certain faith and Dalits, कि एक खास फेथ यानी एक खास संप्रदाय के लोग और दलित्स मतलब दलित लोग भी आर, यहाँ तक तो ठीक है, systematically singled out for mob violence for the flimsiest of reason, इनके साथ हिंसा होती है, चल जाएगा पहला। हैव प्लूरल है चलेगा। Have been given special rights and protection, ये भी चलेगा। अंडरगो भी वन है प्लूरल के लिए भी चलेगा, तीन हो जाएगा बच्चा। चलो अगला देखोगे, चलो इसको भी देखते हैं, सबको ऑल आ रहा है, देख लेते हैं। Although parts of Sundarbans are legally protected, Sundarban के अधिकतर हिस्से क्या लीगली प्रोटेक्टेड है नेशनल पार्क के रूप में और सेंचुरीज के रूप में, and there is a special focus on tiger conservation, और शेरों को बचाने पे भी क्या है विशेष फोकस किया जा रहा है। इट्स फ्यूचर, इसका भविष्य सुंदरवन के लिए आ रहा है, चलेगा। डिपेंड्स ऑन लोकल एक्शंस, ठीक है। Much needs to be done, लेकिन और भी करने की ज़रूरत है, ठीक है। It is not enough to protect, ठीक है, तीनों जा सकता है बिल्कुल मीनिंग के आधार पे। सेंट्रल आइडिया ऊपर में दे दिया गया बच्चा, ये उल्टा था, सेंट्रल पैसेज पढ़ के सेंट्रल आइडिया निकालना था, यहाँ पे सेंट्रल आइडिया दे दिया गया, आपको बताना है यह बात किस पैसेज में मेंशन्ड है, यह बात किस पैसेज में मेंशन्ड है। तीन पैसेजेस हैं, सो थोड़ा हमको जूम का लेवल क्या होगा कम करना होगा, तभी क्या तीनों पैसेज को हम एक साथ स्क्रीन पे इनकॉर्पोरेट कर पाएंगे। 110 में ही हो पाएगा। चलिए, तो ऊपर वाली बात है, देखते हैं किस में लिखी हुई है यह बात, किस में लिखी हुई है। जो थीम है, जो सेंट्रल आइडिया है, उसको हम हाईलाइट कर दे रहे हैं। चलो देखा जाए, कह रहा है sometimes the most familiar things are also the most mysterious. कई बार जो सबसे फेमिलियर चीज़ होती है, जिसको आप पहले से जानते हैं, वही सबसे अधिक मिस्टीरियस निकल जाती है, वही सबसे अधिक रहस्यमयी निकल जाती है। तो देखते हैं कब। You can make glass, आप चाहे तो ग्लास बना सकते हैं by heating up a glass forming substance, जैसे कि सिलिकॉन डाइऑक्साइड को गर्म कीजिए, अनटिल इट बिकम्स लिक्विड, जब तक कि वो द्रव्य न बन जाए, और देन लेटिंग इट कूल, और फिर उसको ठंडा होने दीजिए। If you get the temperature low enough, अगर तापमान आप काफ़ी कम कर लेते हैं, ग्लास गेट्स सो विस्कस, यह इतना गाढ़ा हो जाता है दैट इट बिकम सॉलिड, कि यह क्या सॉलिड बन जाता है। Even though its molecules aren't neatly arranged, इसके मॉलिक्यूल्स ऐसे बहुत बढ़िया ढंग से अरेंज नहीं होते हैं। We still don't know what kind of transformation occurs when a liquid becomes a glass, लेकिन हमें यह नहीं पता है कि लिक्विड ग्लास जब बनता है तो उसमें किस तरह का बदलाव आता है। और even whether that familiar change of state is actually a thermodynamic phase transition like condensation और सॉलिडिफिकेशन और समथिंग कंप्लीटली डिफरेंट, या फिर यह जो प्रक्रिया हो रही है थर्मोडायनेमिक्स के हिसाब से इसको कंडेंसेशन कहेंगे, सॉलिडिफिकेशन कहेंगे या फिर कुछ और कहेंगे। तो सोच के देखिए ग्लास क्या है, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है जो हम लोग रोज़मर्रा की ज़िंदगी में यूज़ करते हैं, लेकिन बहुत ही मिस्टीरियस है। क्यों? क्योंकि इसके बनने का जो तरीका बहुत ही क्या है, अलग है। तो ये जा सकता है। If evolution is a process of survival of the fittest, अगर एवोल्यूशन का मतलब होता है, एवोल्यूशन का मतलब होता है उद्विकास। उद्विकास में क्या होता है, बदलते हुए माहौल के हिसाब से हम लोग क्या करते हैं ना, धीरे धीरे खुद को उसके हिसाब से ढालते हैं, इसी को एवोल्यूशन कहते हैं। अब हमारे शरीर में बदलाव आते हैं, जैसे हम लोग पैरों से ज़मीन पे उतरे तो हमारे हाथ धीरे धीरे छोटे होते चले गए, पैर लंबे होते चले गए, और हमारे शरीर पे से क्या है, बाल कम होते चले गए, हमारे दुम क्या हो गई, ख़त्म हो गई। इसे ही क्या कहते हैं, एवोल्यूशन। तो इसमें वही सर्वाइव करता है जो सबसे अधिक फिट होता है। And altruism is a behaviour that reduces fitness. लेकिन अल्ट्रुइज्म क्या होता है, आपकी फिटनेस को क्या करता है, रिड्यूस करता है। तो अल्ट्रुइज्म में देखिए होता क्या है, अगर आप एकदम आदर्श व्यक्ति हैं, आप कैसे व्यक्ति हैं, एकदम आदर्श व्यक्ति हैं। आदर्श कहने का मतलब आप कुछ भी गलत नहीं करते हैं और सिर्फ हमेशा क्या है कि दूसरों की भलाई के बारे में सोचते हैं कि दूसरों का भला कैसे हो, is a behaviour that reduces fitness, ठीक है। और यहाँ पे कहा जा रहा है कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, यानी धरती पे वही जीवित रहता है जो फिट होता है। और अल्ट्रुइज्म क्या होता है, फिटनेस को कम करता है। अल्ट्रुइज्म में क्या होता है, हम दूसरे लोगों का ख्याल रखते हैं। तो अगर आप दूसरों को ख्याल रखिएगा तो, तो कमज़ोर व्यक्ति भी जीवित रहेगा, कमज़ोर व्यक्ति भी बचेगा। तो अल्ट्रुइज्म क्या करता है, एक तरह से फिटनेस को रिड्यूस करता है। तो फिर why do we find altruistic acts wherever we look in nature? तो फिर प्रकृति को क्या है, अल्ट्रुइस्टिक नहीं होना चाहिए, गरीब या कमज़ोरों की मदद करनी नहीं चाहिए प्रकृति में, यानी प्रकृति में कोई भी जीव किसी कमज़ोर की मदद करते हुए नहीं दिखना चाहिए। लेकिन ऐसा क्यों होता है? जैसे कि गज़ेल को लेके चलिए, गज़ेल एक तरह का हिरन होता है। Conspicuously jumping up and down to signal to the troop that a lion lurks in the grass. यह क्या होता है, कूदने लगता है यह बताने के लिए कि एक शेर छुपा हुआ है। लेकिन अगर सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट की बात होती तो उसको नहीं कूदना चाहिए था, उसको छोड़ देना चाहिए था कि भाई जो सबसे दौड़ने में तेज़ होगा वो बचेगा, जो स्लो होगा वो मर जाएगा।
लेकिन वह क्या है, मदद कर रहा है अन्य जीवों को बचने के लिए। इसका मतलब वो जो प्रकृति का जो नियम होता है सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, उसके अगेंस्ट जा रहा है। तो ये भी ट्रू है। ये भी आश्चर्य की बात है क्या कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट होता है एवोल्यूशन का प्रिंसिपल, लेकिन हमारे प्रकृति में अल्ट्रुइज्म भी देखने को मिलता है, जहां हम लोग कमज़ोर असहाय को भी क्या है जिंदा रहने के लिए प्रेरित करते हैं। अब आते हैं तीसरे पे, how do we see colours, हम लोग रंग कैसे देखते हैं। Colours are actually waves of lights at different frequencies and picked up by our retina. तो अलग अलग फ्रीक्वेंसी की जो लाइट होती है अलग अलग कलर देती है, जो हमारा रेटिना क्या करता है, पिक करता है। जहाँ पे आप बहुत सारे कोन्स होते हैं जो रेड ब्लू और ग्रीन देखते हैं, आरबीजी आरजीबी कहते हैं, sorry. That information is transfer to your brain, फिर यह जानकारी हमारे दिमाग तक जाती है, and it tells you that you are seeing red और ग्रीन और मेजेंटा और येलो। तो ये क्या है, साइंटिफिक फैक्ट है। और यहाँ पे क्या है, कहीं पे भी यह नहीं कहा जा रहा कि आश्चर्य की बात है। यहाँ पे आश्चर्य था क्या कि भाई ये कंडेंसेशन है, सॉलिडिफिकेशन है, ये पता नहीं चल रहा है। यहाँ पे भी आश्चर्य की बात थी कि भाई एवोल्यूशन में तो फिट को ही ज़िंदा रहना चाहिए, लेकिन प्रकृति में कई बार क्या है, अनफिट लोगों को भी बचाने की कोशिश करती देख सकते हैं आप। तो ए एंड बी सिर्फ यहाँ पे मेंशन्ड है, सी मेंशन्ड नहीं है। चलिए आगे देखिएगा क्या कह रहा है। पैसेज पढ़ के सवालों के जवाब देने हैं। चलिए, तो आपने पैसेज पढ़ा है तो पूछिए, पैसेज पढ़ा है तो पूछो, नहीं तो फिर आगे स्किप करेंगे क्वेश्चंस। बाईस और चौबीस बता दे रहे हैं चंदन। चलो आगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखोगे सबको। According to the passage what is the attitude of the author in the second para. Second para में ऑथर का एटीट्यूड कैसा है। चलो आशुतोष, तुम्हारे सवालों का यहीं पे जवाब मिल जाएगा, ठीक है। कल पूछ रहे थे ना कि कैसे पता चलेगा, ठीक है। अच्छा तेईस नंबर भी बता देंगे। तो देखो बाईस में कह रहा है सेकेंड पैरा में, तो पहले ऑप्शन देख लोगे, cautious, complacent, reverent, authoritative, optimistic. तो बी नहीं हो सकता, ऑथोरिटेटिव आदमी जो होता है ना, पैसेज ऑथोरिटेटिव नहीं होता, पैसेज ऑथोरिटेटिव नहीं हो सकता, कंप्लेसेंट भी नहीं हो सकता, कंप्लेसेंट मतलब होता है लापरवाह, ऑप्टिमिस्टिक हो सकता है, कॉशियस हो सकता है, रेवरेंट हो सकता है। अगर बात कर रहा है कि ऐसा होगा, ऐसा होगा, मॉडल वर्ब से पता चलेगा बच्चा, ठीक है, तो उसमें दिया रहेगा आपका कि कैन रहेगा, विल रहेगा, तो ये सब क्या होता है, ऑप्टिमिज्म को बताता है। कैन हो, विल हो, ये सभी क्या बताता है, ऑप्टिमिज्म को बताता है। रेवरेंशियल कहने का मतलब है वो किसी की बहुत ज़्यादा तारीफ करता हुआ दिख जाए। कॉशियस का मतलब है मे का प्रयोग करेगा, माइट का प्रयोग करेगा, मे बी का प्रयोग करेगा। इसका मतलब वह क्या है कि सावधानी बरत रहा है, वह किसी भी चीज़ को डिक्लेयर नहीं कर रहा है। जैसे अगर हम बोल दें किसी व्यक्ति को दवा दे के कि ये निश्चित तौर पे बच जाएगा, तो इसका मतलब हम क्या है, ऑप्टिमिस्टिक है। लेकिन अगर हम बोलते हैं बच भी सकता है, नहीं भी बच सकता है, इसका मतलब हम क्या है, कॉशन ले रहे हैं, कोई भी बात स्पष्ट रूप से नहीं कर रहे हैं। तो मॉडल वर्ब से पता चलेगा। तो पढ़ो दो number para. The most important general purpose technology of our era is artificial intelligence. अभी जो सबसे जनरल पर्पस सॉफ्टवेयर या ऐसी टेक्नोलॉजी जो सभी लोग यूज़ करते हैं, हर क्षेत्र में यूज़ हो रही है, वह है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, खास करके मशीन लर्निंग में। मशीन लर्निंग में मशीन क्या होती है, धीरे धीरे हमारी व्यवहार के आधार पे सीखती है और भविष्य में क्या है, जो ऑटोमेटेड रिजल्ट्स क्या होती है वह देती है। That is the machine's ability to keep improving its performance without humans having to explain exactly how to accomplish all the tasks it is given. Within just the past few years, machine learning has become far more. We can now build system. Why is this story the first we humans know more that we can tell, we can't explain exactly. Optimistic है, बार बार कैन का प्रयोग कर रहा है कि ऐसा कर सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं। ऑप्टिमिस्टिक है। डाउट हो तो पूछोगे। सारा मॉडल वर्ब से ही पता चलेगा। सारा क्या है, मॉडल वर्ब ऑक्सिलरी। अच्छा बताओ, देखो अगर हम तुमसे पूछेंगे कि टोन पूछ रहा है कि पैसेज का टोन क्या है, ठीक है, तो अगर हम कहते हैं कि ये नहीं होगा, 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 तुम बोलोगे सर ये तो बहुत ही निराशावादी है, ये तो सिर्फ यही बता रहा है कि क्या नहीं होगा। तो तुमने कैसे पकड़ा? Do not, can not, should not, not से पकड़ा, तभी ना निराशावादी है, पेसिमिस्टिक है, कैसे पता चलेगा? उसी से ना कि भाई हर जगह नॉट लगा रहेगा। तो आप मूड कैसे पकड़ेंगे? मूड तो आप पकड़ेंगे हमेशा क्या, मॉडल से, ऑक्सिलरी से, एडवर्ब से ही ना। हर वह शब्द जो मूड को क्या है डिनोट कर सकता है, जो टोन को क्या कर सकता है, डिनोट कर सकता है। जैसे कोई कह रहा है हम होंगे कामयाब, तो आशावादी है। अगर वो कह रहा है कि हम होंगे फेल, तो निराशावादी है। तो टोन क्या है, इन्हीं शब्दों से ही पकड़ में आता है, और कोई उपाय नहीं है टोन पकड़ने का। चलो तेईस नंबर क्वेश्चन पूछा आशुतोष ने। तेईस नंबर में कह रहा है which of the following can logically and contextually follow paragraph three to link it with paragraph four. तो पैराग्राफ थ्री में कौन सी लाइन जोड़ देंगे तो पैराग्राफ चार से उसको वो क्या करेगा, जोड़ देगा। पैराग्राफ तीन में वो ऐसी कौन सी बात जोड़ देंगे जो उसको पैराग्राफ फोर से क्या करेगा, कनेक्ट कर देगा। तो पैराग्राफ तीन की आखिरी लाइन पढ़ो।
The bottleneck now is in management, implementation and business imagination. तो जो बॉटलनेक है यानी जो कमी है अब वो यहीं पे है, कहाँ? मैनेजमेंट में, इम्प्लीमेंटेशन और बिजनेस इमेजिनेशन में, कि इसे मैनेज कैसे किया जाए, इसे लागू कैसे किया जाए और इसका बिजनेस इम्प्लीमेंटेशन कैसे हो, बिजनेस इमेजिनेशन कैसे हो, यानी किसी भी अपॉर्चुनिटी को बिजनेस अपॉर्चुनिटी में कैसे बदला जाए। देख लेते हैं, तीन पूरा पढ़ना पड़ेगा बच्चा। सेकंड है ML systems are often excellent learners. Machine learning system क्या होते हैं? बहुत ही एक्सीलेंट लर्नर होते हैं, बहुत ही आसानी से सीखते हैं। They can achieve super human performance in a wide range of activities. कई तरह की एक्टिविटीज़ में वो सुपर ह्यूमन परफॉर्मेंस कर सकते हैं, यानी ऐसा काम जो आम आदमी के वश की चीज़ नहीं है उसको कहेंगे super human performance. Including detecting fraud and diagnosing disease. वो फ्रॉड को डिटेक्ट कर सकते हैं, बीमारी का पता लगा सकते हैं। Excellent digital learners are being deployed across the economy. अब पूरी इकॉनमी में क्या है, डिजिटल लर्नर्स यानी ऐसी मशीनें लगाई जा रही हैं जो क्या है धीरे धीरे सीखती हैं। जैसे आप एक बार फ्लिपकार्ट पे कंप्यूटर खोज लो कि भाई हमको लैपटॉप खरीदना है, उसके बाद आप किसी भी वेबसाइट को अगर विजिट करोगे तो वहाँ पे आप देखोगे आपको लैपटॉप के ऐड दिखाएगा। तो ये सब क्या होता है, मशीन लर्निंग से होता है। हमको आइडिया लग गया दो नंबर, तीन नंबर का, चार नंबर पढ़ने दो। Like so many other new technology however AI has generated lots of unrealistic expectation. Options पढ़ने दो। बी नंबर जाएगा बच्चा, बी नंबर जाएगा। क्यों जाएगा? अब कॉशन का एग्जाम्पल हम कैसे दे सकते हैं? जैसे कॉशन है तो चंदन, अच्छा पहले तो हो गया बी होगा इसका आंसर। आज चंदन बताओ, तुम हमको बताओ सावधानी बरतने के लिए। सर सी क्यों नहीं होगा? देखो सी में कह रहा है new products and processes are being made possible by better vision systems, speech recognition, intelligent problem solving and many other capabilities that machine learning delivers. यहाँ पे कह रहा है कि बहुत सारी सुविधाएँ दी जाती हैं, नए तरह के प्रोडक्ट्स और प्रोसेसेस बनाए जा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कि थर्ड पैरा में जो हो रहा है ना, अलग-अलग सेक्टर में एडेप्टेशन की बात हो रही है एआई के। एआई के क्या हो रही है, एडेप्टेशन की बात हो रही है।
अब यहाँ पे फोर्थ पैराग्राफ में देखोगे क्या कह रहा है। Like so many other new technology, however, AI has generated lot of unrealistic expectation. अलग अलग टेक्नोलॉजीज के साथ जैसे होता है वैसे एआई के साथ भी क्या है, कुछ अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन लोगों की जुड़ गई, लोगों को लगता है यह काम भी यह क्या है कर सकता है। तो देखोगे अगर जाना होता तो ए और सी दोनों जाता, क्योंकि ए और सी दोनों में ही क्या है नए प्रोडक्ट और सर्विसेज की बात हो रही है। फर्क यह है कि सी में उनका एग्जाम्पल दिया जा रहा है, ए में जनरली कहा जा रहा है। तो ए जाता तो सी भी जाता, पढ़ के देखो, अगर ए जाता तो सी भी जाता ना, दोनों में तो एक ही बात कही जा रही है। डी तो इसलिए नहीं जाता क्योंकि दीज इनोवेशंस की बात हो रही है, तो पिछले वाक्य में क्या होना चाहिए था, एक से अधिक इनोवेशंस का जिक्र होना चाहिए था, इसलिए ए जाता तो सी को भी जाना चाहिए था, इसलिए ए और सी दोनों क्या हो गया, निगेट हो गया, क्योंकि ए में भी अलग अलग प्रोडक्ट्स और सर्विसेज की बात हो रही है, सी में भी नए प्रोडक्ट और सर्विसेज की बात हो रही है। फ़र्क ये है कि सी में उदाहरण भी दिया जा रहा है। हाँ चंदन, चंदन बता रहे थे तुम हमको, मान लो हम तुम्हारे मित्र हैं चंदन, हम रोड पे निकल रहे हैं, तुम हमको बताओ कि हमें क्या करना चाहिए नहीं करना चाहिए कोरोना वायरस में, तो तुम बोलोगे यू शुड डू दिस या you should not do this, तुमको यह करना चाहिए, तुमको यह नहीं करना चाहिए। तो जो बात सलाह देते वक्त में कही जाती है वही बात कॉशन में भी कही जाती है। अगर ये अलग अलग तरह के शब्द का प्रयोग करेंगे तो मान लो कि पचास तरह के शब्द का प्रयोग अगर करते हैं पैसेज को डिफाइन करने के लिए, तो उसके लिए सौ तरह का मॉडल वर्ब नहीं ना आएगा। मॉडल वर्ब तो लिमिटेड ही है, लेकिन एक ही मॉडल वर्ब से कॉशन भी होता है और एडवाइस भी होता है। कॉशियस है, अगर आप किसी को कॉशन के लिए कह रहे हैं तो भी मॉडल वर्ब का प्रयोग करेंगे शुड का, और अगर किसी को एडवाइस भी दे रहे हैं तो भी आप किसका प्रयोग करेंगे, शुड का। तो मॉडल वर्ब से ही पता चलेगा। और कैसे मूड पकड़ोगे आप, मूड जब भी पकड़िएगा तो शब्दों से ही पकड़िएगा ना। क्या आप बोलिएगा कि नॉर्मली अगर सर सम संख्या वाला पैसेज रहता है तो वो रहता है पॉजिटिव, और विषम संख्या वाला रहता है तो नेगेटिव, ऐसे कैसे पकड़ेंगे, ठीक ना। चलिए अगले सवाल चौबीस पूछा था ना किसी ने, According to the passage which of the following could be said with an appropriate concluding sentence. किसको आखिरी वाक्य के रूप में हम लोग यूज कर सकते हैं। गलती से हमसे क्लिक हो गया एक पे, तो वो तो ऐसे ही कट गया। तो देखते हैं, पढ़ने दो।
सी जाएगा, क्योंकि पैसेज ऊपर में हम लोग टोन ऑप्टिमिस्टिक है पकड़ लिए थे सेकंड वाले का, तो यहाँ पे पहला वाला तो जाएगा नहीं कि भाई there will certainly be some weird failures along with unexpected successes, ये नहीं जाएगा। बी में कह रहा है over the next decade A I won't replace managers, ये भी नेगेटिव है। सी में कह रहा है कि जो ऑर्गेनाइजेशन रैपिडली सेंस करेंगे, रिस्पॉन्ड करेंगे अपॉर्चुनिटीज़, यानी नया अवसर कोई अगर आता है तो उस अवसर को तुरंत सीज कर लेंगे। जैसे कोविड नाइन्टीन की बीमारी आई तो तुरंत जो मास्क बनाने लगा वो कंपनी आगे निकल गई, तो सी जाएगा। चलिए पच्चीस भी पैसेज ही है, पूछो आगे। पैसेज वाले क्वेश्चंस हैं आपके उनतीस तक, अट्ठाईस, ठीक है, अट्ठाईस नंबर बता दे रहे हैं। देखो, Which of the following can logically and contextually follow paragraph 1 to link with paragraph 2? तो देखोगे पैराग्राफ वन में क्या कह रहा है, पैराग्राफ टू में क्या कह रहा है, इसको पहले पढ़ लोगे। कम से कम पैराग्राफ टू की एक दो लाइनें पढ़नी होंगी, पैराग्राफ वन आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा। एट अ टाइम, एक ऐसे समय पे when many established companies are struggling to remain competitive, अपने जब अपना अस्तित्व बचाने के लिए बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनियां क्या है, मतलब एक तरह से परेशान है, अस्तित्व को अपना बचाने के लिए क्या है, परेशान है। It is clear that fundamental changes is in order, is in order का मतलब है आर अबाउट टू हैपन, तो बदलाव तो होना ही है ही, निश्चित है।
Some established companies have found a path that works. कुछ एस्टेब्लिश्ड यानी जो पहले से बड़ी कंपनियां, स्थापित कंपनियां, सफल कंपनियां हैं, उन्होंने एक ऐसा रास्ता अपनाया है जो काम करता है। They are surviving, thriving and going head to head. और वो क्या है, सर्वाइव कर रही हैं, तरक्की भी कर रही हैं, and going head to head with an onslaught of fast moving startups. और वो उनसे भी लड़ रही हैं, किन से, जो नए नए स्टार्टअप्स आ रहे हैं उनसे भी वो लड़ रही हैं। That seem to multiply overnight, और इनकी संख्या रातों रात क्या है, बढ़ रही है, फिर भी वो उनसे लड़ रही हैं। What lessons have these companies learned that others need to embrace. तो कौन कौन से ऐसे लेसन हैं जो इन कंपनियों ने सीखे हैं जो दूसरी कंपनियों को भी क्या है, अपनाने चाहिए, जो दूसरी कंपनियों को भी अपनाने चाहिए। आगे देखिएगा, वन को किससे जोड़ना है, वन को किससे जोड़ना है, अच्छा दो से जोड़ना है ना वन को, ठीक है। आगे देखिएगा, a key tenet of digital transformation. Digital transformation का मतलब होता है, टेनेट का पहले मीनिंग बता देते हैं, जो होता है ना एक बेसिक गाइडिंग प्रिंसिपल होता है उसको टेनेट कहते हैं, जिसके ऊपर कोई भी कंपनी का पूरा जो वर्किंग कल्चर हो डिपेंड करता हो। वह डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन में है, यानी अगर आप अपने बिजनेस को डिजिटल करना चाहते हैं, जैसे हम लोगों ने अपनी class को क्या है डिजिटल कर लिया एक तरह से, इंटरनेट और कंप्यूटर का प्रयोग करके अभी कर रहे हैं, वह है that digital strategy no longer plays a supporting role for business strategy. कि डिजिटल स्ट्रेटेजी अब क्या है, सपोर्टिंग रोल में नहीं रह गई, it is given first consideration. अब ये मेन हो गया, अब ये क्या हो गया है, मेन हो गया है। चलिए तो देखते हैं कौन सा जाएगा नीचे में से। Transformation on this scale can be a long process. तो क्या सबक लेना है, तो यह सबक लेना है कि transformation on this scale can be a long process, कि भाई इस तरह का बदलाव बहुत ही लॉन्ग प्रोसेस है। नहीं, सबक तो कुछ अच्छा वाला लेंगे ना। अगला है, आगे कह रहा है the traditional reactive vendor relationship, कहीं पे वेंडर रिलेशनशिप की बात नहीं है। तो देख लेना आखिरी पॉइंट में कह रहा है कि दूसरी कंपनियां भी इनसे क्या है, सीख सकती हैं। अब यहाँ पे कह रहा है each of these business transformation areas, तो यहाँ कंपनीज की नहीं बल्कि बिजनेस ट्रांसफॉर्मेशन एरियाज की बात हो रही है, ये भी गया। These are just a few of the challenge, ये उन चैलेंजेस में से कुछ हैं। अरे आखिरी लाइन में कह रहा है कि नए बिजनेसेस इन बिजनेसेस से कुछ सीख सकते हैं, तो ऐसा ना ए में है ना बी में ना है सी में, कहीं नहीं है, नन ऑफ द एबव होगा। क्योंकि आप जब भी सवाल से आपने इस पैसेज को एंड किया है तो अगले वाक्य को आंसर से शुरू करेंगे ना।
रीडिंग खराब है चंदन, इसलिए नहीं बन रहा। रीडिंग इंप्रूव करनी होगी, अदरवाइज नहीं बनेगा, कभी नहीं बनेगा। आपको क्या होगी, अपनी रीडिंग इंप्रूव करनी होगी, क्या है क्या रहा है वो पढ़ के समझना होगा तभी बनेगा। चलिए 28 के बाद पूछिए, इसका नन ऑफ द एबव होगा। अब बन जाएगा तो class कहला करोगे। चलो 28 के बाद पूछो। तो चलते हैं हम लोग 30 नंबर क्वेश्चन से। ये तो फिर वही इडियम्स एंड फ्रेजेस, फिर वही है आपका इडियम्स एंड फ्रेजेस। थोड़ा टाइम लगेगा पैसेज बनाने में इस तरह का, बट रीडिंग करते रहोगे तो धीरे धीरे क्या है समझ में आ जाएगा। पहले में कह रहा है बच्चा आपका जंप दी गन, ठीक है, तो आपको क्या है वाक्य दो टुकड़ों में है, एक में फ्रेज दिया गया है, दूसरे में क्या है उसकी मीनिंग को एक्सप्लेन किया गया, देखना है सही है या नहीं है। तो जंप द गन का मतलब होता है समय से पहले किसी काम को शुरू कर देना। तो पहला है we decided to jump the gun, हमने सोचा कि jump, we should jump the gun, और काम पे एक महीना पहले ही शुरू कर दिया प्रोजेक्ट पे काम करना। तो पहला बिल्कुल सही है। दूसरा है स्पिल द बीन, यानी कोई सीक्रेट रिवील कर देना। तो despite having asked him to keep the secret, हमने उसको कहा कि तुम सीक्रेट बताना मत, ही स्पिल्ड द बीन्स, लेकिन उसने फिर भी क्या है बीन्स स्पिल कर दी, यानी सीक्रेट बता दिया। दो नंबर भी सही है। आगे है स्नेक इन द ग्रास, धोखेबाज आदमी। We never knew that Ben could prove to be snake in the grass, हमें नहीं पता था कि बेन धोखेबाज निकल सकता है। And that he would report us to the professor, और वो हमारी क्या है प्रोफेसर से शिकायत कर देगा। तो तीनों हो जाएगा बच्चा यहाँ पे। आगे अगला देखोगे, his infidelity to his wife, infidelity का मतलब होता है धोखा देना। तो अपने तो रिड्यूस टू एशेस का मतलब क्या होता है, जला के राख कर देना, ख़त्म कर देना, बर्बाद कर देना किसी चीज़ को। तो अपनी वाइफ के साथ वो क्या था, धोखेबाज था, और इससे उनकी मैरिज क्या हो गई, बर्बाद हो गई। बिल्कुल सही। अगला है sitting duck. Sitting, sitting duck का मतलब होता है कंप्लीटली अनअवेयर, आपको पता ही नहीं है कि क्या हो रहा है नहीं हो रहा, बिल्कुल ही असावधान है। They decided to take up the challenging project like a sitting duck, बिल्कुल इसका कोई मीनिंग नहीं जा रहा है। सिटिंग डक का मतलब होता है कि आपको पता ही नहीं आपके आसपास क्या हो रहा है। मेक अ किलिंग का मतलब होता है बहुत ज़्यादा फ़ायदा कमाना, बहुत ज़्यादा मुनाफा कमाना। They made a killing by selling their project to Microsoft, उन्होंने माइक्रोसॉफ्ट को प्रोडक्ट, अपना प्रोजेक्ट बेच करके खूब पैसे कमाए। एक और तीन। अगला Cost an arm and leg, यानी बहुत ज़्यादा महंगा होना। अगर कहीं पे हम लिख रहे हैं कि it cost me an arm and leg, यानी वह चीज़ बहुत महंगी है, ठीक है। तो कह रहा है the only reason we could afford the car was that it was on sale. एकमात्र कारण कि हम लोग यह कार खरीद पाए वह इसलिए क्योंकि यह सेल पे थी। And cost an arm and leg, ये कैसे हो सकता है? अगर आप अफोर्ड कर पा रहे हैं तो वो चीज़ सस्ती होनी चाहिए, और cost an arm and leg की मीनिंग होती है बहुत महंगा, ये चला गया। The vacation was a was like a nine days wonder. Nine days wonder का मतलब होता है चार दिन की चांदनी का ही है, यानी शॉर्ट टर्म। और बिफोर we knew it, इससे पहले कि पता चलता we were back to work, चलेगा, ये चार दिन की चांदनी थी। The plan fell apart like a house of cards. House of card का मतलब होता है कोई चीज़ अगर बहुत कमज़ोर हो, ताश के पत्तों की तरह ढह जाना। तो प्लान क्या है, ताश के पत्तों की तरह ढह गया। The minute we realise that we had not plan it well, उसी क्षण जब हमें लगा कि वो प्लानिंग में कुछ कमी रह गई, उसी समय प्लान क्या है, ताश के पत्ते की तरह ढह गया। दो नंबर तीन नंबर सही है। आगे देखोगे, आ, देखो आशुतोष, पैसेज दो तरह का होता है। जैसे इधर जो पैसेजेस अभी आए हैं ना हम लोगों के सामने, ये सारे जो पैसेजेस हैं इनको कीवर्ड पे इसलिए नहीं बना सकते हो ना क्योंकि ये इसमें कोई भी कीवर्ड बेस्ड क्वेश्चन नहीं था। कीवर्ड बेस्ड हम लोग बता देते हैं, इन्फ्रेंस बेस्ड क्वेश्चन जो होता है ना कि पैसेज के हिसाब से क्या ट्रू है, पैसेज के हिसाब से क्या फॉल्स है, वह आप कीवर्ड से बना सकते हो कि भाई यह जो लाइन है वो कहाँ लिखी गई है, वहाँ पे गए और पढ़ करके हमने क्या है उसको चेक कर लिया। तो इन्फ्रेंस से ज़रूर रिलेटेड जो क्वेश्चन होता है वह कीवर्ड से बना सकते हो। कीवर्ड का मतलब है जैसे दिस है तो दिस तो कीवर्ड नहीं होगा क्योंकि दिस तो एक पैसेज में दस बार यूज़ हुआ होगा। तो कोई प्रॉपर नाउन हो, कोई डेट हो, कोई नंबर हो, कोई न्यूमेरिकल वैल्यू हो, तो उसको खोजते हैं तो पैसेज में वो आसानी से दिखता है। फिर उसको पढ़ करके हम लोग देख लेते हैं कि वेदर द पैसेज के हिसाब से यह वाक्य सही है या गलत है। इन्फ्रेंस बेस्ड क्वेश्चन क्या है, कीवर्ड से बना सकते हो। लेकिन आज जिस तरह के क्वेश्चन तुमने और हमने देखे हैं ना, वो इन्फ्रेंस से नहीं बन सकता, वो क्वेश्चन इन्फ्रेंस से नहीं बन सकता, उसके लिए पैसेज आपको पढ़ना ही पड़ेगा। इसलिए पैसेजेस थोड़े शॉर्ट दिए रहते हैं क्योंकि उन्हें भी पता है कि अगर बड़ा पैसेज दे देंगे तो इस तरह का सवाल बनाने के लिए छात्र के पास पर्याप्त समय नहीं होगा, ठीक ना।
चलो तो ऐसा करते हैं, कल अगला बना के रखोगे, ठीक है, और यहाँ से छोड़ देते हैं, कल इसको भी करा देंगे और अगले पैसेज का भी करा देंगे। हमारा जो टाइम फ्रेम है पौना घंटा का हो गया है, निकल गया। और हम भी क्या है कि साढ़े सात बजे से पढ़ा रहे होते हैं ना, तो हम भी क्या होता है अभी तक एक तरह से थक गए होते हैं बैठे बैठे। तो कल इसको और अगला वाला जो होगा यानी तीन नंबर वह बना के रखना, थर्टी थ्री से फोर्टी तक करा देंगे क्वेश्चन, और अगला वाला पैसेज भी क्या करेंगे शुरू कर देंगे। एडिटोरियल्स इत्यादि रेगुलर पढ़ो, अगर हो सके तो फाइनेंशियल एडिटोरियल्स ज़्यादा पढ़ो, तभी रीडिंग तुम्हारा सुधरेगा, तब जाकर के पैसेजेस बनाने की पेस क्या होगी, थोड़ी इम्प्रूव होगी, ठीक है। तो कल बाकी का क्वेश्चन कर लेंगे और अगला वाला ये वाला भी टच करके आओगे तुम लोग। थ्री, NEW PATTERN English थ्री।